Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। जो ulcerative colitis है उसके बारे में बहुत सारे I mean patients in even general public बहुत सारे क्वेश्चंस पूछती है जिनके आंसर्स ढूंढने की बात करूंगा मैं आज। नाउ, क्या ulcerative colitis को डायग्नोज करना मुश्किल काम है? बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। जहां तक ulcerative colitis है, it is not hard to diagnose, इसको बहुत इजीली डायग्नोज किया जा सकता है। जब आप डॉक्टर को दिखाते हैं तो it is quite possible कि वो आपके कुछ ब्लड टेस्ट कराएं इस चीज को देखने के लिए कि आपको कहीं खून की कमी तो नहीं है। वो कुछ जांच कराएं इस चीज को देखने के लिए कहीं आपकी बॉडी में कोई इंफेक्शन तो नहीं है। आपकी लेट्रिन की जांच करा सकते हैं इस चीज को देखने के लिए कि उसमें कोई पस सेल्स तो नहीं है या उसमें कहीं छिपा हुआ ब्लड तो नहीं है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन होगा that is colonoscopy. जो बड़ी आंत की जांच है, जो कोलोनोस्कोपी है, वो हमें रेडी आंसर देती है as far as the diagnosis is concerned. Now colonoscopy होगी कैसे? आपको पीने के लिए कुछ दवाई दी जाएगी जिसके चलते आपको 5 से 7 लेट्रिन होंगी और आपकी आंत पूरी साफ हो जाएगी। इसके बाद आपके लेट्रिन के रास्ते से एक पतली रबर की ट्यूब पास की जाएगी जिसके टिप पर एक कैमरा लगा हुआ होता है और उस कैमरे से हम अंदर की पूरी की पूरी जो बड़ी आंत है उसको प्रॉपरली एग्जामिन कर सकते हैं। ये जो कोलोनोस्कोपी है ये एब्सोल्युटली आउटडोर प्रोसीजर है, आपको एडमिट होने की जरूरत नहीं पड़ती है। ऑन एन एवरेज इसमें 20 मिनट का टाइम लगता है, कभी 20 से 25 मिनट भी टाइम लग सकता है। 90% टाइम्स थोड़ा बहुत डिस्कंफर्ट हो सकता है, बट आपको किसी भी एनेस्थीसिया की जरूरत नहीं पड़ती है। बट 10% पेशेंट्स अगर आपको एप्रीहेंशन है, पेन का डर लगता है, तो आपको कुछ सिडेशन या एनेस्थीसिया दिया जा सकता है। जब हम कोलोनोस्कोपी की जांच करते हैं, जो एबनॉर्मल एरियाज है जहां सस्पेक्टेड है कि ulcerative colitis तो नहीं है, तो हम कुछ छोटे-छोटे टुकड़े जांच के लिए निकालते हैं जिसे कहते हैं बायोप्सी। और ये बायोप्सी के जो टुकड़े हैं इनकी जांच करा ली जाती है जिसे कहते हैं हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन, और उससे कंफर्म हो जाता है कि ये ulcerative colitis है या ulcerative colitis नहीं है। कभी-कभार कुछ मरीज हैं जिनको एक्सरे, एमआरआई, सीटी स्कैन इसकी जरूरत पड़ती है। नाउ बहुत ulcerative colitis के पेशेंट्स ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या मेरी एक्सरसाइज, मेरी फूड चॉइसेस, मेरा अल्कोहल इंटेक ये वास्तव में ulcerative colitis के लिए जिम्मेदार है या इससे फर्क पड़ेगा। नाउ ये बिल्कुल बात सही है कि आपकी जो डाइट है और आपकी जो लाइफस्टाइल है इनके चलते ulcerative colitis नहीं होती। कोई चीज खाने में ऐसी नहीं है जिससे ulcerative colitis हो जाए, ना आपकी कोई लाइफस्टाइल ऐसी है जिसके चलते ulcerative colitis हो जाए।
Actually ulcerative colitis inflammatory bowel disease है जो आपकी बॉडी के इम्यूनिटी के सिस्टम के हेवायर होने के चलते होती है। लेकिन अगर आपकी जो फूड चॉइसेस है वो गड़बड़ हैं तो इसके जो सिम्टम्स हैं वो बार-बार ट्रिगर हो सकते हैं या फ्लेयर अप हो सकते हैं। ये बात सही है कि अगर आपकी जो हैबिट्स हैं वो बहुत हेल्दी हैं तो ulcerative colitis के जो सिम्टम्स हैं वो काफी हद तक कंट्रोल रहेंगे। पर्टिकुलरली जो लूज मोशन हो रहे हैं, ऐंठन आ रही है, उनमें आपको काफी मदद मिलेगी। अगर आपकी जो हैबिट्स हैं वो हेल्दी हैं तो जो ulcerative colitis के जो अटैक्स आते हैं कि अभी आया, फिर दो महीने बाद आया, फिर आया, तो जो अटैक्स आने की जो संभावना है वो हमेशा कम हो जाएगी। लेकिन खाने में कुछ चीजें जरूर ऐसी हैं जो आपको परेशान कर सकती हैं, इन द सेंस कि अगर ulcerative colitis है और आप डेयरी प्रोडक्ट्स यूज करते हैं, दूध पीते हैं, रबड़ी खाते हैं, मलाई खाते हैं, खोया खाते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, इन सब में लैक्टोज शुगर होती है। एंड साइंस ऐसा मानती है कि जो ulcerative colitis के सिम्टम्स हैं वो वर्सन हो सकते हैं। अगर आपको बहुत स्पाइसेस खाने की आदत है, मिर्च मसाला अगर ज्यादा खाने की आदत है, उससे ulcerative colitis के जो सिम्टम्स हैं वो थोड़े से वर्स हो सकते हैं। अगर आप नट्स ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं, रॉ नट्स ज्यादा यूज करते हैं, वो ulcerative colitis के सिम्टम को फ्लेयर कर सकते हैं। जो हाई फाइबर फूड हैं, जो आप वेजिटेबल्स खाते हैं, आप सैलेड्स लेते हैं, फ्रूट्स लेते हैं, ये भी ऐसा माना गया है कि ये ulcerative colitis के सिम्टम को थोड़ा वर्सन कर सकते हैं। इवन पॉपकॉर्न आप अगर ज्यादा खाते हैं तो वो भी इसी तरह की क्रिएट कर सकता है प्रॉब्लम कि आपके सिम्टम्स को वर्स कर सकता है। नाउ जहां तक अल्कोहल इन कैफिनेटेड ड्रिंक्स का सवाल है, जैसे कॉफी है या ब्लैक टी है, एक्चुअली ये इंटेस्टाइन की स्पीड को जो बढ़ाती हैं या अल्टर करती हैं, तो अगर आपको ulcerative colitis है तो जो diarrhoea का सिम्टम है वो वर्सन हो सकता है, इसलिए कॉफी इज बेस्ट अवॉइडेड। जो ब्लैक टी है is best avoided and alcohol is minimised, क्योंकि ये इंटेस्टाइन के मूवमेंट को अल्टर करती हैं, तो जो diarrhoea जैसा जो सिम्टम है वो वर्स हो सकता है। ऐसे ही अगर आप कार्बोनेट ड्रिंक्स ज्यादा लेते हैं तो उनमें ऑलरेडी बबल्स होते हैं। इन ulcerative colitis में कभी-कभी आपको गैसियसनेस की फीलिंग होती है, तो अगर आपने कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लिए तो आपको गैसियसनेस, गैसियसनेस की जो फीलिंग है वो वर्सन हो सकती है। Now what about the exercise? अगर हम साइंटिफिक डेटा को ध्यान से देखें, जो एक्सरसाइज है वो ulcerative colitis के लिए बहुत अच्छी आदतों में से आती है। अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, आप रेगुलर एक्टिविटी करते हैं, तो आपके जो इंटेस्टीन है वो हमेशा बेटर काम करती है और स्ट्रेस का लेवल हमेशा नीचे रहता है। अगर आपकी ulcerative colitis रेमिशन में है, इसका मतलब बिल्कुल शांत है और आप रोज एक्सरसाइज करते हैं, तो जो एक्टिव डिजीज पलटने की जो संभावना है उसकी हमेशा संभावना कम हो जाती है अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो। जो रिसर्च है वो क्या इंडिकेट करती है? रिसर्च इंडिकेट करती है कि अगर आप रेगुलर वर्कआउट करते हैं तो वास्तव में ये आपकी बॉडी में एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट लेके चलती है और उसके चलते ulcerative colitis के जो फ्लेयर अप्स होते हैं या बार-बार ये पलट के आती है, उसकी जो पॉसिबिलिटी है वो हमेशा कम हो जाती है।
नाउ स्ट्रेस क्या रोल प्ले करती है Ulcerative Colitis में? जो स्ट्रेस है वो Ulcerative Colitis को जो सिम्टम्स हैं उनको वर्स कर सकती है। मतलब Ulcerative Colitis है और स्ट्रेस हुई तो सिम्टम्स वर्स हो जाएंगे। ये बात सही है कि अगर स्ट्रेस हुई और Ulcerative Colitis है तो एक फ्लेयर हो सकता है कि वो उभर जाए, लेकिन स्ट्रेस के चलते Ulcerative Colitis होती नहीं है। आप सोचो कि मुझे बहुत टेंशन की आदत है, स्ट्रेस है, इसलिए Ulcerative Colitis है, ये बात सही नहीं है। लेकिन आपको Ulcerative Colitis है और आपको स्ट्रेस लेने की आदत है तो सिम्टम्स बार-बार पलट के आएंगे। अगर आपको जो है स्ट्रेस है तो जो फ्लेयर्स हैं वो बार-बार होंगे। इसलिए और दोनों चीजें हैं, जिन लोगों को Ulcerative Colitis होती है उनको और ज्यादा मेंटल स्ट्रेस होने की हमेशा संभावना होती है। साइंटिफिक डेटा को अगर हम ध्यान से देखें कि जो लोग जिन्हें Ulcerative Colitis है और एक्टिव इन्फ्लेमेशन भी है, इसका मतलब है कि डिजीज प्रोसेस चालू है, उनमें स्ट्रेस एंड एंजाइटी का जो लेवल है वो हमेशा ज्यादा पाया गया। ये भी बात सही है कि जितने भी सिम्टम्स ज्यादा सीवियर होंगे उतनी ही मेंटल सिम्टम्स भी हमेशा ज्यादा होंगे। ऑल दोज पेशेंट्स जिनको अनफॉर्चुनेटली Ulcerative Colitis के लिए सर्जरी की जरूरत पड़ी और ऐसा स्टोमा बनाया गया, जो डेटा है वो ये बोलता है कि इनमें एंजाइटी एंड स्ट्रेस का हाईएस्ट रिस्क देखा गया जिन्हें स्टोमा बनाने की जरूरत पड़ी। नाउ स्ट्रेस को कम करने की जरूरत है। स्ट्रेस कैसे कम होगी? ये बात बिल्कुल सही है कि अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो स्ट्रेस का लेवल नीचे आएगा, लेकिन इसके अलावा अगर आप बायोफीडबैक थेरेपी कराते हैं, आप गाइडेड इमेजरी रखते हैं, आप योगा करते हैं, आप मेडिटेशन करते हैं, या आप ताइची, ताइची जैसा जो ना व्यायाम करते हैं, इनसे स्ट्रेस का जो लेवल है वो हमेशा कम होगा। नाउ एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर मुझे Ulcerative Colitis है तो क्या मेरे जो बच्चे हैं या दूसरे जो मेंबर्स हैं उन्हें भी Ulcerative Colitis हो जाएगी? ये बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है। ये बात सही है कि साइंटिफिक डेटा ये बोलता है कि जो Ulcerative Colitis का जो रिस्क है वो हमेशा हायर है क्लोज रिलेटिव्स में, I mean in comparison to the general population. But अगर हम ध्यान से देखें कि मोस्ट ऑफ द पीपल जिन्हें Ulcerative Colitis होती है उनके फैमिली मेंबर में किसी को Ulcerative Colitis नहीं होती है। इसका मतलब यह है कि ये कुछ तरह की बीमारी नहीं है जो आपको पैदाइशी या बचपन से ही आपके पेरेंट्स ने दे दी है at birth. Actually over a period of time आपके जो जीन्स हैं उनमें जो म्यूटेशंस होते हैं दे आर द पॉसिबिलिटी जो इसके लिए जिम्मेदार हैं कि आपको Ulcerative Colitis हो जाए। नाउ जो जीन्स होती हैं वो दो तरह से अफेक्ट कर सकते हैं, इन द सेंस कि देयर आर सर्टेन जीन्स जो आपकी जो इंटेस्टाइन है उसकी जो लाइनिंग है उसमें जो प्रोटेक्शन का काम है against bacteria and other things वो करते हैं। अगर इनमें गड़बड़ हुई तो जो लाइनिंग है वो प्रोटेक्शन का काम नहीं कर पाएगी जो उसे करना चाहिए, तो डैमेज होगी, Ulcerative Colitis की जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ जाएगी। नंबर टू इज कि जो जीन्स होती हैं जिनका काम है जो एक्टिव इन्फ्लेमेशन को रोकने का काम है वो नहीं अगर कर पा रही हैं तो इन्फ्लेमेशन डेवलप होगा, ulcerative colitis जो नहीं आई मीन फ्लेयर करेगी। तो अगर हम ध्यान से देखें तो इट इज नॉट समथिंग जो आपको पैदाइशी मिलती है, over a period of time आपका जो जेनेटिक म्यूटेशंस हैं उसके चलते ulcerative colitis की जो पॉसिबिलिटी है वो हमेशा बढ़ जाती है। इसी एरिया में सबसे ज्यादा रिसर्च हो रही है and it is quite possible that over a period of time ये क्लियर हो जाए कि ये जीन्स या ये जेनेटिक म्यूटेशंस हैं जिनके चलते ulcerative colitis होती है और ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। And it is quite possible कि इसके चलते जो ट्रीटमेंट स्ट्रेटेजी जो हम अभी आपको ऑफर करते हैं वो पूरी की पूरी चेंज हो जाए। तो जहां तक ulcerative colitis का सवाल है, ये जो क्वेश्चंस हैं इनको बिल्कुल ध्यान से देखिए। नंबर वन, क्या ulcerative colitis डिफिकल्ट है डायग्नोस होना? बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। क्या ulcerative colitis में फूड हैबिट से फर्क पड़ता है? Ulcerative colitis किसी भी खाने की चीज से नहीं होती, लेकिन अगर है, आप खाने में गड़बड़ी करेंगे तो उसके सिम्टम्स वर्स होंगे। अगर आप अल्कोहल ज्यादा लेंगे तो सिम्टम्स उसके वर्स होंगे। स्ट्रेस जो ना ulcerative colitis नहीं करती, लेकिन ulcerative colitis है तो स्ट्रेस आपके सिम्टम्स को हमेशा एक्सेंचुएट करेगी। अगर आपको ulcerative colitis है तो आपके दूसरे फैमिली मेंबर्स को हो जाएगी, ये सही बात नहीं है। ये जो डिजीज है आपको बर्थ से नहीं मिलती, ये जेनेटिक म्यूटेशंस होते हैं over a period of time जिसके चलते ulcerative colitis होती है। नाउ ulcerative colitis से रिलेटेड जो लॉजिकल क्वेश्चंस हैं उनको समझने में ये वीडियो अगर हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.